गाईस जब भी हम iPhone से दूसरे परसन को फोटो ये वीडियो सेंड करते हैं तो उसकी resolution उसकी clarity कम हो जाती है तो इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि कैसे आप दूसरे परसन को वीडियो और फोटो सेंड करें जिससे 1% भी वीडियो और फोटो की clarity एक पिक्सल भी कम ना हो बिल्कुल ओरिजिनल फोटो और वीडियो सामने बाले तक पहुंचे। तो हाई गाइस फिर नहीं मैं विने एंड बेलकून टू टेक्कॉन ट्रेंड गाइस यह वाला फोटो मैंने डी एसलार के साथ में कलिक किया है। अगर मैं इसे डारेक्ट वाट्साइप के उपर सेंड करता हूं किसी को सेंड करता हूं जैसे मैंने खुद को सेंड किया तो नॉर्मल सेंड पर इस फोटो की क्लिटिक बहुत ही ज्यादा कम हो चुकि है बहुत जादा डिटेल जबो कम हो चुकि है और इसलार के साथ में क्लि करना है उसके पाद आपने सेब टु फाइल के ऊपर क्लिक करना है और यहां पर आपने on my iphone में photo को share कर देना है iCloud device में आपने save नहीं करना है on my iphone में photo को उपर से save कर देना है तो यह हमारा photo सेब हो चुका है आप यहां पर files में जाके देख भी सकते हो यहां पर हमारा photo save हो चुका है और in future आप यहां से photo को delete भी कर सकते हो तो अब आते हैं हम WhatsApp के उपर तो WhatsApp के उपर अब आपने जिसको photo send करना है तो आपने नीचे यहां पर plus button के उपर click करना है और यहां पर आपको document दिखाई देगा यहां पर documents के उपर आपने click करना है उसके बाद आप देख सकते हो हमारा files वाला folder यहां पर show हो जाएगा on my iPhone तो यहां पर आपने click करना है और उसके बाद यह रहा हमारा यह photo तो 6.2 MB का अब यह original photo जाएगा तो यह मैंने send किया तो अब यह original photo गया document form में और पुराने वाले photo की clarity बिल्कुली कम हो चुकी की send कर सकते हो WhatsApp की उपर so I hope guys कि आपको यह वीडियो अच्छे लगी होगी जो आप लोग comments करते हो उनकी उपर में वीडियो लेके आज आता हूं तो अब इस वीडियो में comment करके बता देना कि आपको और किस तरह की वीडियो सही है so अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगी मैं मुलता हूं आपके साथ नेक्स वीडियो में पीस आओ